ऐसे ही अपने घर में बहुत अच्छी दवा है धनिया, धनिया सूखा वाला और ताजा, दोनों कामा है, अगर आपको एनीमिया है, माने खून की कमी है, तो हरा धनिया पीस पीस के चटनी बना बना के खूब खाओ, उसका रस पीओ, और सूखा धनिया सबसे अच्छा काम आत तो लगवग 20-25 दिन में सब तरह का थाइरट कतम कर देता सूखा धनिया, ऐसे ही आपके घर में बहुत अच्छी दवा है, काला नमक और सेदा नमक, आपको तो मेरी विंती है कि आप घर का नमक बदलतो अपना, पहले तो, ये फिसा हुआ तो लाना बन करतो, आप या तो स जहर जैसा काम करता है, और एक परमपरा बन कर दो, उपर से नमक डाल के खाने की, अगर कोई दिन आपको ऐसा लगता है कि नमक कम है, तो कम नमक का ही खालो, ये उपर से डाल के खतर ना है, इसमें क्या होता है, दो चीज़ें होती है, एक तो जिसमें बनाया है खाना उसका अपमान कर रहे हैं उसको ये सिगनल दे रहे हैं कि देखो तुमने नमक बराबर नहीं डाला है बहले आप बोले या ना बोले उसको ये हरट तो करने ही वाला है तो उसका अपमान कर रहे हैं और अपने शरीर का भी नाश कर दे तो उपर से नमक डालके तो खाना बिल्कुल ब बुरक के खाना यह तो बहुत अगर कोई मजबूरी ही बुरक नहीं है तो वह काला नम्क ठोड़ा बुरक लो और यह सफेद बाला तो इन चीजों से आप बहुत इलाज कर सके नमक बदल दो आपकी बहुत बिमारी चलिए और एक छोटी बाद में बताता हूं कि आपके घर में कुछ ऐसी ओशदिया हैं, जिनको दुनिया भर के लोगों ने आज माननेता दे दी है, उसमें से एक है तुलसी, अगर तुलसी आपके घर में है, श्याम तुलसी घर में है, जिसके पत्ते गहरे हरे होते हैं, तो आपके घर में सब बीमारियों का इलाज है, इस तुलसी के पत्ते का काड़ा बना के जो भी पीलेगा उसको कभी चिकन गुनिया हो नहीं सकता, ये गारंटी में देता हूँ और चिकन गुनिया ठीक होने के बाद जो सब शिकायते हो रही है ना अभी दर्ब नहीं जा रहा है, कमजोरी नहीं जा रही है, एकी दिन तुलसी का काड़ा प्रिलो तो सब चला जाए तुलसी जो है ना एंटी पाइरेटिक है, माने बुखार से होने वाली तकलीफों की सबसे अच्छी दवा है तुलसी, कभी भी बुखार आ जाए, तुलसी का काड़ा कभी भी दो, भूलो इमत, जादा तेज बुखार हो तो तुलसी के काड़े में अजरत करस मिलाओ, नही भी तेज बुखार खतम होता है, लेकिन में है इसका तुलसी, बेस है तुलसी, ओम्योपैथी में दवाएं तुलसी से बहुत है, आहिरुवेद में तो अद्बुत दवाएं है, इसका भरपूर इस्तेमाल आप अपने घर में करिए, जैसे जैसे कर सकते हैं, आप में से कई लोग आश्यर करेंगे, मैंने इसकंड डिसीज तुलसी से ठीक किये है, तुछा के रोग, सोराई, सेस, इचियो, सेस, एक बीमा, बीस-वी साल पुरानी बीमारियां तुछा के, तुलसी के रस तुछी को, अद्बुत है तुलसी, आप रखो इसको घर में बराग, और ऐसे की बीमारियों में काम करता है, पेज साफ करने में काम आता है, कान में कितना भैंकर दर्द हो, गौार पाठे करस थोड़ा घरम करके एक ही बून तपकाओ, तीन सेकंड में दर्द खतम कर दे, इंजेक्शन से भी तेजगती से काम करता है, किसी इस्तरी और पुरुष को लगाते हैं, गंटे के बाद धोलो, तो बाल जड़ना बन करा देता है, बाल ज्यादा काले रसने हैं, तो गौार पाठा सब्ता में एक दिल लगाते ही रहो रस के रूप में, अद्बुत काम करता है, आखों की रोशनी बढ़ानी हो, तो गौार पाठे को इस्तेमाल कर सकत हैं, मनुश्यों में पुर्षों को एक बहुत खराब बीमारी होती है, उसको बारवर सीचिंग कहते हैं, दाड़ी बनाओ ना उसके बाद लाल लाल फुंसियां हो जाती हैं, उनको बोलो के गौार पाठे का रस लगाके फिर शेविंग करें, तो कभी ये तकलीफ नहीं आत बीमारी खतरनास नहीं है, डॉक्टर खतरनास, एक बीमारी से दूसरे में फसाएंगे, दूसरे से आपको तीसरे में ले जाएंगे, ठीक ही नहीं होने दें, और आजकर डॉक्टर जो दवाएं आपको खिलाते हैं वो दवा अपनी मा बहन को कभी नहीं खिला सकते हैं, ऐस कि बहुत स्वरक्षित रहने वाले हैं सारे देश भक्त हमारे वीडियो को लाइक शेयर और हमारे चानल को सब्सक्राइब करें जय हिंद्ध